अब्बात अगली खबर की रोबेट बाडरा के करीब पूर्व विधायक ललितनागर के घर पर 90 घंटे तक चली, इंकम टैक्स की रेड देर रात खत्म हो गई जिसके बाद ललितनागर ने प्रेस कॉन्फरेंस कर इसके लिए भारतिय जन्ता पार्टी को जिम्मेदा ठहराया नोंने कहा कि कॉंग्रेसी होने के चलते भारतिय जन्ता पार्टी उन्हें निसाना बना रही है नोने कहा कि अब तक मारे गए किसी भी छापे में अधिकारियों को कुछ भी नहीं मिला बवजूद इसके घर की महिलाओ और बच्चों तक को घर में क्याद होना पड़ा ललित ने आरोप लगाते हुए कहा कि बच्चों कोई तब्यत खराब होने पर दवाई तक लेने नहीं जाने दिया पिछले चार दिनों से चार तारिक से और रात के दस बजे तक लगबग 90 गंटे मुझे मेरे परिवार को, मेरी बजूर्ग माँ और बच्चियों को, ब़ूँ को मेरे घर में पूरी तरह से बंड़क बनाके रखा गया और चार दिन की रेड के बाद वो रात गए हैं और रात उनको कुछ भी नहीं मिला कोई धन नहीं, कोई कैस नहीं, कोई कुछ भी उनको हासिल नहीं हुआ, केवल और केवल हमें प्रताडित करने के लिए, राजनीतिक दुएस के कारण, राजनीतिक धेदभाव के कारण, हम भाजपा के खिलाप अवाज ना उठाएं, इसके कारण हमारे को प्रताडित किया जा रेड मारी गई और यह चौथी रेड है अगर इनको कुछ मिलना होता तो हम कह सकते हैं पहली रेड में मिल गया होता दूसरी में मिल गया होता केवल हमें तोड़ने के लिए केवल हमें हतों उत्साहित करने के लिए यह कारवाई की जा रही है मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ ये मेरे उपर कारवाई कर ले मेरे भाईयों कर ले लेकिन मेरी बुज़ूर्ब मा मेरी बेटियां मेरी बहुए बच्चे छोटे छोटे बच्चे आज सारा घर पर रेशान था चार दिन से ना किसी को निकलने दिया ना बढ़ने दिया मोबाईल हमारे चीन लिए हमारा बुरा हाल कर दिया ये एगोसित अमरिजन्सी है लोग तंत्र का और हमारा ये हनन किया जा रहा है कुछ भी बरामन नहीं हुआ कुछ नहीं मिला लेकिन कुछ भी उनको हासिल नहीं हुआ अच्छे वाके बताया है आपने की लॉकेट हाँ दो अंगूटी और लॉकेट एक करमचारी ने जेब में छिपा